हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां हम आपको प्रोवाइड कराते हैं K twelve that is kindergarten से क्लास ट्वेल्व तक के सारे सिलेबस के पूरे पूरे videos and that too free of cost. सारे सब्जेक्ट्स के पूरे सिलेबस के हम वीडियोस बनाते हैं आपके लिए परफेक्ट क्वालिटी के साथ और आप तक पहुंचाते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू, हमारे वेबसाइट के थ्रू और हमारी एप्लीकेशन के थ्रू। तो बढ़िया से पढ़ाई करनी है, क्वालिटी वाली पढ़ाई करनी है तो Magnet Brains से हमेशा जुड़े रहिए। आप किसी भी बोर्ड के बच्चे हो, के ट्वेल्व होना चाहिए बस, कि कोई भी बोर्ड भाई, UP board, MP board, Bihar board, CBSE board, बढ़िया तरीके से पढ़ाई करो। मैं हूं जीशान, आपका मैथ्स मेंटोर, और क्लास नाइन्थ के लिए आज लेकर आए हैं भाई एक नया वीडियो, एक नई स्टार्टिंग, एक नई शुरुआत। और शुरुआत करने वाले हैं हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज से। हर चैप्टर के आपको पार्ट्स मिलेंगे, part one, part two, part three, part four, part five, ऐसे आपको करते करते एक अच्छा अमाउंट ऑफ क्वेश्चंस मिलता जाएगा जो काफी आपकी हेल्प करेंगे आपके एग्जाम की प्रिपरेशन करने के लिए। तो भाई आदत डाल लो, अब आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बढ़िया तगड़े वाले पार्ट्स मिलने वाले हैं। सारे चैप्टर, सारे सिलेबस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं शूट करने वाला हूं आपके लिए। तो भाई देरी किस बात की है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्त को भी ये वीडियो शेयर कर देना सो that वो भी इन वीडियो से बेनिफिट ले सके। चलो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पेन कॉपी निकाल के बैठना, डिटेल एक्सप्लेनेशन होगा भाई, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने ये रहा सर। क्वेश्चन कह रहा है are the square roots of all positive integers irrational? क्या सारे स्क्वायर रूट्स सारे पॉजिटिव इंटीजर्स के, गौर से सुनना, पॉजिटिव इंटीजर, इंटीजर पॉजिटिव कहां से शुरू होते हैं सर? वन से, वन टू थ्री, ये सब पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, they all are positive integers. अब वो बोल रहा है कि स्क्वायर रूट में डाल दो इन सबको। चलिए sir, under root one, under root square root में two, under root three, under root four, ऐसे करते करते सर बहुत सारे पॉजिटिव इंटीजर्स तो बहुत सारे होते हैं, इनफाइनाइट होते हैं, ठीक है, ओके सर। अब वो ये पूछ रहे हैं क्या ये सभी के सब इरेशनल होंगे? तो नहीं भाई, ये तो गलत बात है, क्योंकि देखो अंडर रूट वन को हम under root one into one लिख सकते हैं और वन इंटू वन दो बार है, पेयर बना के सर बाहर आ जाएगा। अंडर रूट टू, अब अंडर रूट टू इरेशनल हो गया, क्यों इरेशनल हो गया बताता हूं, सुनो सर। ये इसलिए इरेशनल हो गया because root के अंदर कोई ऐसा नंबर फंस जाए, स्क्वायर रूट या क्यूब रूट, एक ऐसा नंबर फंस जाए जो बेचारा रूट के बाहर ना आ सके, तो फिर वो इरेशनल हो जाता है। अच्छा ये रैशनल क्यों है भाई? क्योंकि सर वन को हम वन अपॉन वन करके लिख सकते हैं, जिसमें वन एक पी की भूमिका निभा रहा है, ये क्यू की भूमिका निभा रहा, P upon Q, P and Q दोनों इंटीजर्स हैं। देखो P and Q are integers, Z मतलब इंटीजर्स, P वन है, Q वन है, दोनों इंटीजर्स हैं, वन एंड वन इंटीजर्स होते हैं, और Q जीरो के बराबर नहीं होगा, Q is not equal to zero. ठीक है सर, Q जीरो के बराबर नहीं है, इसलिए ये क्या हो गया, ये इरेशनल नहीं, ये रैशनल हो गया सर, इसको हम बोलेंगे रैशनल, है ना, ये इरेशनल हो गया सर। रूट थ्री, अब रूट के अंदर बेचारा थ्री फंस गया, नहीं आ सकता है बाहर सर, अगर ये बाहर नहीं आ सकता तो ये भी इरेशनल हो गया। रूट फोर, अब फोर तो बाहर नहीं आ पाएगा, लेकिन अब फोर को हम ऐसे लिख सकते हैं, देखो two into two, two two जा फोर, और स्क्वायर रूट के अंदर कोई भी चीज दो बार ही मल्टीप्लाई होके आ जाए तो आपको पता है सर ये दोनों आपस में ग्रुप बना लेंगे और स्क्वायर रूट के बाहर कूद के आ जाएंगे, एक बार टू बाहर आ जाएगा, दो मिलते हैं तब जाके एक बार बाहर आता है टू, सर टू आ गया बाहर। अब ये टू क्या है, रैशनल। क्यों है रैशनल? क्योंकि सर इस टू को हम बिल्कुल इसी की तरह जैसे वन को लिखा था ना, इस टू को हम टू अपॉन वन लिख सकते हैं। यहाँ टू पी की भूमिका निभा रहा है, वन क्यू की भूमिका निभा रहा है, पी और क्यू दोनों क्या है, P and Q are integers. Z का मतलब इंटीजर्स होता है बेटा, याद रखना, P and Q belongs to integers, और क्यू जीरो के बराबर नहीं है, है ना, नीचे वन है भैया। तो सर ये क्या हो गया sir, this is a rational number. बात समझ में आ रही है? Yes sir. तो इन्होंने कहा कि are the square roots of all positive integers irrational, तो आप कहोगे आंसर में नो। आप आंसर में क्या लिखोगे बेटा? आंसर में यू विल राइट नो, ऐसा नहीं है, नो, पूरा स्टेटमेंट लिखेंगे, no the square roots of, no the square roots of, पूरा लिखने की आदत डालो बेटा, जैसे छोटे बच्चे लिखते हैं ना, पूरा डिटेल में, no the square roots of all the positive integers, all positive integers, no the square roots of all the positive integers are not irrational, are not irrational. सारे इरेशनल्स नहीं होते हैं, are not, are not irrational. ठीक है, सारे इरेशनल हाँ होते हैं, जैसे रूट वन नहीं, ये रैशनल है सर, रूट टू इरेशनल है, रूट थ्री इरेशनल है, रूट फोर ये रैशनल है क्योंकि ये दो दे रहा है, root five irrational, root six irrational, root seven irrational, root eight irrational, root nine rational क्योंकि वो थ्री इंटू थ्री है, थ्री बाहर आ जाएगा। सो दिस इज इट। आगे चलते हैं। इफ नॉट, अगर नहीं, अगर आपका आंसर नो है, अगर नॉट है आपका answer, give an example of the square root of a number that is a rational number. ये तो होगा इतने सारे एग्जाम्पल, देखो ये हो गया, ये हो गया, है ना, इतने सारे एग्जाम्पल्स हो गए जिनका स्क्वायर रूट भैया रैशनल है। नहीं आ रही बात समझ में? यस सर, देखो देखो इनके बारे में जब अपन बात कर ही रहे हैं तो जरा तमीज से बात कर लें। देखो इन्होंने कहा ऐसे नंबर्स बताओ जिनके स्क्वायर रूट्स रैशनल है। लो भैया ऐसे नंबर एक तो वन है, एक तो फोर है, नाइन है, सिक्सटीन है, ट्वेंटी फाइव है, बहुत सारे नंबर्स हैं, बहुत सारे। Sir under root one, under root one क्या होगा, वन आया था सर, क्या है, रैशनल है सर, वन अपॉन वन लिख सकते हैं। अंडर रूट फोर, लो भैया स्क्वायर रूट में डालो फोर को, क्या आएगा सर, टू इंटू टू यानी टू बाहर आएगा, क्या है सर, रैशनल नंबर है। अंडर रूट नाइन क्या है सर, ये क्या आएगा, थ्री इंटू थ्री है सर, थ्री बाहर आ जाएगा, ये क्या है, दिस इज ऑल्सो रैशनल, टिक मार दो। अंडर रूट सिक्सटीन क्या है सर, ये ये भी बेटा फोर इंटू फोर है, फोर बाहर आ जाएगा, दिस इज ऑल्सो रैशनल, ठीक है। अंडर रूट ट्वेंटी फाइव सर क्या है, फाइव इंटू फाइव है, twenty five is five into five, five बाहर आ जाएगा, तो this is also rational. Square numbers जब स्क्वायर रूट में जाते हैं, स्क्वायर नंबर्स जैसे वन, वन का स्क्वायर है, फोर, टू का स्क्वायर है, नाइन, थ्री का स्क्वायर है, तो ये सारे टाइप के नंबर्स जब स्क्वायर रूट में जाते हैं तो ये रैशनल रिजल्ट देते हैं। आई होप फर्स्ट क्वेश्चन आपको डिटेल में समझ में आ गया होगा, ठीक है। Moving on to next question number two. चलिए सर क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं, दैट इज दी टू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा अपना, इरेज करते हैं, this is question number two and the question says write three numbers whose decimal expansions are non terminating non recurring. देखो बात नंबर एक, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग ये होते क्या है नंबर, सबसे पहले तो ये समझते हैं, ठीक है। अगर आपने मुझसे चैप्टर पढ़ा है डिटेल में तो आपको पता होगा कि नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग का मतलब क्या होता है। गौर से सुनना सर, नॉन टर्मिनेटिंग का मतलब ऐसे डेसिमल नंबर्स जिनके डेसिमल के आगे डिजिट्स आना खत्म ही नहीं हो रही हो। डेसिमल नंबर्स जिनके आगे डेसिमल डिजिट्स खत्म ही नहीं हो रही हो, digits after decimal, digits after decimal, digits after decimal are not ending, digits after decimal never ends, never ends, ठीक है। एग्जाम्पल दूं, देखो three point four five six two nine four कुछ भी डॉट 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 लगा दो, मतलब और भी डिजिट्स हैं, डेसिमल के बाद डिजिट्स आना बंद नहीं होंगी, इस टाइप के नंबर्स को बोला जाता है टर्मिनेटिंग वाले, non terminating, sorry non terminating, ठीक है। तो ये क्या होगा, नॉन टर्मिनेटिंग होगा सर, ठीक है। यहां लिख देता हूं मैं नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर्स, ठीक है। अब नॉन रिकरिंग बता दूं, सुन लो नॉन रिकरिंग क्या होता, नॉन रिकरिंग वाले नंबर्स क्या होते हैं, गौर से सुनना, ठीक है। देखो नॉन रिकरिंग वाले डेसिमल नंबर्स क्या होते हैं, Non recurring decimal numbers होते हैं। किस टाइप के, क्या स्पेशलिटी होती है इनकी, चलो बता देता हूं सर। ऐसे डेसिमल नंबर्स जिनमें डेसिमल के बाद कोई सीक्वेंस रिपीट ही नहीं होता, जैसे, जैसे गौर से सुनना, digits after decimal, digits after decimal, after decimal do not have, do not have any repeating, any, do not have any repeating sequence. क्या मतलब है सर इसका, बताता हूं, सुनते जाओ। देखो जैसे अपन एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, गौर से सुनना। जैसे मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिए 45.2909090 डॉट डॉट डॉट। अब जैसे मैंने आपको डॉट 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 लगा के दिखाया तो इसका मतलब क्या हुआ, ये डेसिमल डिजिट्स खत्म नहीं हो रही हैं, मतलब ये नॉन टर्मिनेटिंग वाला डेसिमल नंबर है। अब तुमने डेसिमल के बाद ये देखना है कि कोई सीक्वेंस है क्या जो रिपीट हो रहा है। चलो देखते हैं सर, जैसे यहां पर 90 है, 90 रिपीट हो रहा, 90 रिपीट हो रहा, 90 रिपीट हो रहा। अब ये 90 रिपीट हो रहा, मतलब ये रिपीटिंग वाला नंबर है, ये नॉन रिपीटिंग वाला नहीं है, डू नॉट रिपीट नहीं, ये रिपीटिंग वाला है, मतलब ये रिकरिंग वाला नंबर है। कौन सा है? रिकरिंग। कौन सा है? रिकरिंग। तो नॉन रिकरिंग कैसा होगा? नॉन रिकरिंग ऐसा होगा, देखो two nine zero four five seven nine one two eight dot dot dot, मतलब ऐसा नंबर। अब तुम देखो डॉट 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 लग गया, मतलब सर ये नॉन टर्मिनेटिंग हो गया, मतलब डेसिमल के बाद इसका खात्मा है ही नहीं, चलते ही चला जा रहा है, डिजिट्स आती जा रही हैं, ठीक है। अब नॉन रिकरिंग भी है। नॉन रिकरिंग मतलब देखो क्या 29 29 29 कुछ रिपीट हो रहा? नहीं हो रहा सर। क्या 290 290 290 नहीं हो रहा, नथिंग इज रिपीटिंग। अब तुम ये मत कहना सर ये 2 आ गया तो यहां भी 2 आ गया, नहीं, मैंने डिजिट्स नहीं बोले, मैंने बोला does not have any repeating sequence, कोई सीक्वेंस रिपीट नहीं होगा। जैसे मान के चलो 4 2 4 2 4 2 4 2 4 2 या 4 5 2 8 4 5 2 8 4 5 2 8 4 5 2 8, ऐसा होता रिपीटिंग वाली चीज है। तो ऐसे नंबर्स जो खत्म भी नहीं होते, डिजिट्स उनकी खत्म भी नहीं होती, डॉट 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 लगा हो, उनको बोला जाता है नॉन टर्मिनेटिंग। और उनके डेसिमल के बाद कोई रिपीटिंग सीक्वेंस भी नहीं हो तो उनको बोला जाता है नॉन रिकरिंग। अब ऐसे नंबर्स जो नॉन टर्मिनेटिंग भी हो, नॉन रिकरिंग भी हो, इनको हम बोलते हैं बेटा कौन से numbers? These types of numbers are called as इरेशनल। कौन से नंबर्स हैं? ये पूरा कॉम्बिनेशन है बेटा, नॉन टर्मिनेटिंग भी हो और नॉन रिकरिंग भी हो। तो these types of numbers are called as irrational numbers, ठीक है। यहां मैं एरो लगा के लिख दे रहा हूं इरेशनल। तो इन्होंने बेटा अपन से इनडायरेक्टली इरेशनल नंबर्स की डिमांड की है। किसकी डिमांड की है बेटा? इरेशनल नंबर्स की, ठीक है। गेटिंग माय पॉइंट? ये इरेशनल नंबर्स हैं। चलो और एग्जाम्पल लिख देते हैं, एक आध दो और, और लिख दो। कितने का है इन्होंने? थ्री नंबर्स का है। एक और लिख दो, फाइव पॉइंट कुछ भी लिख दो भाई, डेसिमल के बाद कुछ भी लिख दो, रिपीट नहीं होने चाहिए, उल्टे सीधे नंबर्स लिख दो। Seven two zero nine five eight one three nine seven seven zero four two dot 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 लगाना मत भूलना। देखो तुम डेसिमल के बाद कोई भी सीक्वेंस रिपीट नहीं कर रहे हो, इसको बोलते हैं नॉन रिकरिंग। अब डॉट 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 भी लगा दी मतलब नॉन टर्मिनेटिंग। तो नॉन रिकरिंग और नॉन टर्मिनेटिंग मतलब ये क्या हो गया? Irrational. Non terminating, non recurring. एक और दो भैया, तो एक और दे देते हैं सर, ठीक है। चलो एक और दे देते हैं, seventeen point zero nine two eight one seven six four three one two dot dot dot, कुछ भी लिख दो, कितने भी नंबर्स लिख दो, बस रिपीट नहीं होना चाहिए। अब ये मत सोचना ना सेवन और सेवन रिपीट हो गए, नहीं, सेवन और सेवन रिपीट हो गए तो क्या seven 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 बस वही रिपीट हो रहा है? नहीं, रिपीट मतलब प्रॉपर रिपीट बार बार होना चाहिए, वही रिपीट होना चाहिए बस, ठीक है। तो ये रहे अपने तीन, और मैंने आपको इनडायरेक्टली इरेशनल नंबर के बारे में समझा दिया, आप देख सकते हैं। फिर अपन आगे चलते हैं, ठीक है, चलो आगे चलते हैं। Moving on to question number three now. Upon question number three करते हैं। अब इसको इरेज करते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर थ्री, बच्चा जल्दी से देख लो। Find three different rationals and three different irrational number between rational number five upon eleven, ठीक है, एंड नाइन अपॉन इलेवन, ठीक है भाई, ओके। सबसे पहले इन दोनों के बीच में तीन रैशनल्स और तीन इरेशनल्स अपन को नंबर डालने हैं, नंबर निकालने हैं, ठीक है। तो पहले तो इनको डेसिमल में कन्वर्ट कर लो, पहले तो इनको डेसिमल में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो डेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए हमें इनको डिवाइड करना पड़ेगा। चलो डिवाइड करते हैं, फाइव को इलेवन से डिवाइड करते हैं, फाइव और इलेवन, ठीक है। जीरो लगा के पॉइंट लगाया, जीरो आ गया, डेसिमल लगा दिया, जीरो आ गया। इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, बचा सिक्स, ठीक है। डेसिमल है तो एक जीरो तो अपन ले सकते हैं अपनी मर्जी से। इलेवन फाइव जा कितना आएगा सर? इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, कितना बचा? फाइव, ठीक है। फिर, फिर जीरो ले सकते हैं, इलेवन फोर ज़ा आएगा फोर्टी फोर, बचेगा सिक्स, एक जीरो ले सकते हैं, इलेवन फाइव ज़ा आएगा फिफ्टी फाइव, बचेगा फाइव, है ना। एक जीरो ले सकते हैं, इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर, बचेगा सिक्स। तुम एक चीज नोटिस कर रहे हो, जीरो ले सकते हैं, एक जीरो ले सकते हैं, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव। अब ये चलता जाएगा और तुम नोटिस करो बेटा, यहां forty five, four five, four five repeat हो रहा है, बार बार four five four five four five four five repeat हो रहा है। तो अपना आंसर क्या आया, एक्चुअली अपन ने आ, जो ये जो नंबर है इसको अपन ने डेसिमल में कन्वर्ट कर लिया, जीरो पॉइंट फोर फाइव का बार। कितना है बेटा? जीरो पॉइंट फोर फाइव का बार। चलो फोर फाइव लिखो। तो बेटा फाइव अपॉन इलेवन अपना कितना आया था? Zero point four five four five four five. बेटा फोर फाइव बार बार रिपीट हो रहा था, उसको बोला जाता है रिपीटिंग नंबर। क्या बोला जाता है? रिपीटिंग या रिकरिंग नंबर। तो सर फोर फाइव जो चीज रिपीट हो रही है आप उसके ऊपर ऐसे बार लगा सकते हो, ठीक है। चलो नाइन अपॉन इलेवन को भी अपन सॉल्व करें और देखें ये डेसिमल में क्या लगता है, कैसा दिखता है। नाइन और इलेवन, इलेवन जीरो पॉइंट, पॉइंट लगाया तो जीरो आ गया, इलेवन एट जा एट्टी एट बेटा बचेगा टू, एक जीरो लगा सकते हैं अपन, इलेवन वन जा इलेवन कितना बचा नाइन, एक जीरो लगा सकते हैं अपन, इलेवन एट जा एट्टी एट कितना बचा टू, एक जीरो लगा सकते हैं, इलेवन वन जा इलेवन कितना बचा नाइन। बेटा देखो वही रिपीट हो रहा, eight one eight one eight one, ये रिपीट होता रहेगा, इसका डिवीजन कभी खत्म नहीं होगा, ठीक है। तो अपन ने क्या बोला कि सर ये वाला नंबर है जीरो पॉइंट एट वन का बार, ठीक है सर, एट वन का बार, ठीक है सर। इसको हटा देते हैं। अब सुनते जाना मेरी बात बेटा, सुनते जाना। इसको actually we can write like zero point four five four five four five, गौर से देखना, zero point four five four five four five dot dot dot, ठीक है। और यहां अपन लिखते हैं ऐसे तीन चार डैश लगाते हैं और इसको लिखते हैं, इसको लिखेंगे अपन zero point eight one eight one eight one dot dot dot, है ना। एट वन रिपीट होगा, बार बार रिपीट होगा और खत्म नहीं होगा, ये तो डॉट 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 लगाना जरूरी है। अब इन दोनों नंबर्स के बीच में बेटा बहुत सारे नंबर्स हैं, वी हैव अनलिमिटेड नंबर्स, इन दोनों के बीच में बहुत सारे नंबर्स हैं। चलो अब गौर से सुनना, अभी अपन पहले थ्री रैशनल नंबर्स निकालते हैं, थ्री रैशनल नंबर्स निकालते हैं, मेरी बात सुनना गौर से, ठीक है।
देखो रैशनल निकालने की ट्रिक होती है, इरेशनल निकालने की भी ट्रिक होती है। गौर से सुनो, अपन को देखना होता है शुरू के दो, जैसे दो देख लिए अपन ने 45, वैसे 45 पढ़ना चाहिए पर 45 पढ़ लो। इसके शुरू के देख लिए सर 81 है ना, 45 और 81। यार 45 और 81 के बीच में तो बहुत सारे नंबर्स होते हैं, कोई भी लिख लो सर। जैसे अपन लिख लेते हैं नंबर वन, एक लिख लेते हैं अपन 0.45 और 81 के बीच में अपन 5 लिख लेते हैं, 52, ठीक है। दूसरा लिख लेते हैं सर अपन 0.69, ठीक है। ये ध्यान रखना, ये जो लिख रहे हो ना दो डिजिट के नंबर्स, ये इनके और इनके बीच में ही आने चाहिए, ये याद रखना, ठीक है सर, ठीक है। एक और लिख लो भाई 3, let me write 0.72। बेटा ये सारे रैशनल नंबर्स हैं, they all are rational numbers. क्यों? Because they can be converted as P upon Q. इसको मैं लिख सकता हूं 52 अपॉन 100। क्या लिख सकता हूं? 52 अपॉन 100, है ना, दो डिजिट हटाओ। इसको मैं लिख सकता हूं 69 अपॉन 100, राइट। इसको मैं लिख सकता हूं 72 अपॉन 100। अब तुम देखो सब P upon Q form में लिखे जा सकते हैं। This is P and this is Q, P upon Q, this is P and this is Q, this is P, this is Q. तो P upon Q, P upon Q के फॉर्म में सारे नंबर्स हमने लिख दिए और P और Q दोनों 5200, दोनों इंटीजर्स, दिस दिस दोनों इंटीजर्स और नीचे जीरो भी नहीं है। तो ये पूरी रैशनल नंबर की डेफिनेशन को फॉलो कर रहे हैं। तो ये तीन नंबर्स आ गए रैशनल। चलो अब इरेशनल निकालें। इरेशनल तो यार अभी अपन ने निकालना सीखे है ना, इरेशनल तो अभी अपन ने निकालना सीखे अभी। तो इसको हटाओ और इसको अपन ने यहां लिख दिया, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, मूविंग ऑन। अब अपन थ्री इरेशनल नंबर्स निकालते हैं, <clears throat> ठीक है। Irrational, non terminating, non recurring, ना ही टर्मिनेट होंगे मतलब डॉट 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 आएगा, और ना ही रिकरिंग होंगे मतलब कुछ रिपीट भी नहीं होगा। निकाल दो भाई। देखो नंबर वन, 0.45 और 0.81 के बीच में क्या आएगा? 0.49 आता है, हाँ सर। 0. पॉइंट <clears throat> गौर से सुनना, 55 आता है, हाँ सर। 0. पॉइंट सिक्स सेवन आता है, हाँ ये सारे आते हैं इसके 0.45 और 0.81 के बीच में, बिल्कुल। अब इनको अगर ऐसे छोड़ दिया तो ये टर, ये रैशनल होंगे, ये भी रैशनल है, इनको इररेशनल बना दो। कैसे सर? इनके आगे कुछ भी लिख दो, four nine two five six one nine two और डॉट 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 लगा दो, मतलब हमने इसमें सीक्वेंस भी बिगाड़ दिया, four nine four nine four nine four nine नहीं लिखा, फोर नाइन टू फाइव उल्टे सीधे सीक्वेंस लिख दिया और डॉट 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 लगा दिया, मतलब नॉन रिकरिंग भी बना दिया, नॉन टर्मिनेटिंग भी बना दिया, तो ये इरेशनल हो गया। सेम काम यहां करो, five five two nine six two nine one four, कुछ भी लिख दो भाई, कुछ भी, बस रिपीट नहीं होना चाहिए। अब तुम ये मत कहना कि सर यहां फाइव फाइव तो रिपीट हो रहा, फाइव फाइव अगर रिपीट हो रहा तो five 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 यही आना चाहिए था, ठीक है। Six seven two nine five eight six one dot dot dot, ये हो गए सर थ्री इरेशनल, जो <clears throat> नॉन टर्मिनेटिंग भी है और नॉन रिकरिंग भी है। बात क्लियर है? यस सर, बात हंड्रेड एंड टेन परसेंट क्लियर है, ठीक है। आगे चलते हैं, moving on to fourth one, इसको इरेज करते हैं सर, फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। ऐसे इरेज होगा ये, ठीक है। क्वेश्चन फोर्थ ये रहा सर, क्वेश्चन फोर्थ ये रहा, which of the following rational numbers have terminating decimal representation? इनमें से कौन सा नंबर टर्मिनेटिंग है? मतलब समझना सर, कैसे पता चलेगा? डेसिमल में चेंज करके पता चलेगा, ठीक है। आप सुनते जाना, जैसे थ्री अपॉन फाइव है बच्चों, फर्स्ट वाला है अपना थ्री अपॉन फाइव, ठीक है। अब तुम देखना, टर्मिनेटिंग का मतलब है डेसिमल के बाद डॉट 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 नहीं आने चाहिए, मतलब डेसिमल इसका डिवीजन कहीं ना कहीं खत्म होना चाहिए, बस ये होता है टर्मिनेटिंग का मतलब। अगर तुम इसको करोगे डिवाइड तो तुम पाओगे 0.6, ये टर्मिनेट हो जाएगा। अब 6 के बाद खत्म हो जाएगा, इसका रिमाइंडर 0 हो जाएगा। देखो तुमने 3 लिखा और 5 से तुम डिवाइड करने चले गए, 0 पॉइंट, तुमने पॉइंट लगाया 30 आ गया, 5 6 30, ये खत्म। इसको बोलते हैं टर्मिनेटिंग डेसिमल। तो ये तो टर्मिनेटिंग है। अब डेसिमल में कन्वर्ट करके तो कोई भी बता ले, डेसिमल में कन्वर्ट करके तो कोई भी बता ले कि ये डेसिमल है। पहले अपन डेसिमल में कन्वर्ट करके बता, बताएंगे कि यस ये टर्मिनेट हो गया। चलो दूसरा कर दें। अभी तो मैं एक शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा, ठीक है, शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा। दूसरा क्या है, टू अपॉन थर्टीन, ठीक है। ये नहीं है बेटा, ये नहीं है डेसिमल, टर्मिनेटिंग नहीं, ये टर्मिनेट नहीं होगा। देखो अभी तुम बताता हूं कैसे, सुनते जाना। टू को अपन ने डिवाइड कर देना है थर्टीन से, थर्टीन से, तो डेसिमल लगाओ, जैसे डेसिमल लगाएंगे जीरो आ जाएगा, थर्टीन वन जा थर्टीन, कितना आया सेवन, <clears throat> ठीक है सेवन बचा, एक जीरो लगा लो डेसिमल के बाद तो लगा सकते हैं, थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, ठीक है, कितना आया फाइव, ठीक है फाइव आ गया, एक जीरो लगा लो, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, इलेवन आया है ना, जीरो लगा लो। थर्टीन एट जा वन जीरो फोर, ठीक है, थर्टीन एट जा वन जीरो फोर, ठीक है, सही है। कितना बचा? सिक्स बचा सर, एक जीरो लगा लो। थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू, ध्यान देना, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू, ठीक है। कितना बचा सर? सिक्सटी से फिफ्टी टू गया, एट बचा, एक जीरो लगा लो। थर्टीन सिक्स जा सेवेंटी एट, कितना बचा सर? टू। जैसे ही टू डिवाइड करने चले थे अपन, ध्यान दो बेटा, थर्टीन से अपन टू डिवाइड करने चले थे और टू आ गया, बस इसके आगे अब तुम्हें डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। पता है क्यों? क्योंकि अब यहां से रिपीट होना शुरू हो जाएगा। अब यहां आएगा वन फाइव थ्री, अगर तुमने आगे डिवाइड करा तो यही रिपीट होगा बेटा, है ना, यही रिपीट होगा। फिर से रिपीट करोगे, फिर से और आगे अगर डिवाइड करोगे तो फिर से रिपीट होगा सिक्स के बाद। देखो one five three eight four six, तुम करके देख लेना और ये कभी खत्म नहीं होगा। This is a non terminating number, ये आगे चलता जाएगा। तो सर टू अपॉन थर्टीन को हम क्या लिख सकते हैं? टू अपॉन थर्टीन को हम लिख सकते हैं zero point one five one five three eight four six, three eight four six, और इनके ऊपर बार लगा देंगे। बार का मतलब है यही रिपीट हो रहा है, one five three eight four six, one five three eight four six, one five three eight four six. जब आप जिस नंबर को डिवाइड करने चले हो रिमाइंडर में आपको वही नंबर मिल जाए, रुक जाना, डिवीजन रोक देना, क्योंकि अब डिवीजन बार बार बिल्कुल ऐसा ही रहेगा। करके देख लो चाहे, है ना, करके देख लो चाहे, तुम्हें विश्वास नहीं हो तो देखो, चलो जीरो ले लेते हैं अपनी मर्जी से, है ना। थर्टीन वन जा थर्टीन, देखो ट्वेंटी, ट्वेंटी के नीचे थर्टीन, ट्वेंटी के नीचे थर्टीन, सेवन बचा जीरो ले लिया, सेवन बचा था जीरो ले लिया, थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव आएगा, सिक्सटी फाइव, देखो सेवेंटी के नीचे सिक्सटी फाइव, बिल्कुल ऐसे ही चलेगा, बिल्कुल बिल्कुल रिपीट हो जाएगा। ठीक है सर, तो ये भी टर्मिनेटिंग नहीं है, नॉन टर्मिनेटिंग है। हाँ, पर हाँ री करेंगे, पर हाँ री करेंगे, बार बार रिपीट हो रहा है, one five three eight four six, one five three eight four six, तो ये टर्मिनेटिंग नहीं है, तो we will write no non terminating. क्या है? Non terminating. Next third करते हैं सर। थर्ड है forty upon twenty seven, forty upon twenty seven. चलो सर डिवाइड करते हैं इसको, ठीक है। फोर्टी को ट्वेंटी सेवन से जल्दी से डिवाइड कर देते हैं। Forty twenty seven, twenty seven one जा ट्वेंटी सेवन, कितना बचा बेटा? थर्टीन बचा। डेसिमल लगाओगे जीरो आ जाएगा, ठीक है। <clears throat> Twenty seven की टेबल क्या होगी यार? Twenty seven, fifty four, ninety one, eighty one यार, सॉरी, Eighty one, one zero eight, one zero eight और फिर आ जाएगा अपना one two three four, four times आएगा बेटा, one zero eight, four times आएगा वन जीरो एट, तो कितना बचेगा बेटा, ट्वेंटी टू बचेगा, टू टू। जैसे ही हमने डेसिमल देखा हम तो एक जीरो लगा सकते हैं सर अपने हिसाब से। एट टाइम्स जाएगा ये, एट टाइम्स, नाइन टाइम्स नहीं जाएगा, पता क्यों, नाइन टू ज़ा एटीन और सिक्स नहीं, एट टाइम्स जाएगा बेटा, एट टाइम्स। एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स की सिक्स, फाइव कैरी, एट टू ज़ा sixteen, seventeen eighteen nineteen twenty twenty one, two one six, four बचा। हम फोर को डिवाइड करने निकले थे, फोर नहीं फोर्टी को, अभी रुकते जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, ठीक है, ये आ गया। हमने लिखा एक जीरो, क्योंकि डेसिमल चला, हमने एक जीरो लिखा। अब सर हम क्या कर सकते हैं, ट्वेंटी सेवन वन जा ट्वेंटी सेवन, ठीक है, कितना बचा सर, ये बचा अपना थर्टीन, थर्टीन बचा, ठीक है। डेसिमल देखा हमने बेटा, हमने डेसिमल देखा तो हमने जीरो लगा लिया, वन थर्टी बना लिया। सर क्या आएगा, क्या आएगा, एट टाइम्स आएगा, एट टाइम्स नहीं फोर टाइम्स आएगा बेटा, फोर टाइम्स, फोर टाइम्स आएगा, ठीक है। फोर टाइम्स क्या आएगा, one hundred and eight, one zero eight, ठीक है। तो कितना बचेगा, ये बचेगा ट्वेंटी टू, जीरो लगा लेंगे अपनी मर्जी से, फिर एट टाइम्स जाएगा, टू वन सिक्स, कितना आएगा, एट टाइम्स टू वन सिक्स, कितना बचेगा, फोर बचेगा, ठीक है, फोर बचेगा। फिर अपन जीरो लगा लेंगे, जीरो लगा लेंगे और फिर कितनी बार जाएगा, ट्वेंटी सेवन वन जा ट्वेंटी सेवन जाएगा। फिर अपन नोटिस करेंगे कि यार ये तो वही कंटिन्यू हो रहा है बार बार, सुनते जाना। देखो four eight one, four eight one, four eight one, इसका मतलब ये आएगा, इसका डेसिमल एक्सपेंशन आया one point four eight one, four eight one का बार, फोर एट वन बार बार रिपीट हो रहा, तो ये भी टर्मिनेटिंग नहीं है। अपन क्या लिखेंगे, no this is not terminating, तो ये है non terminating, non terminating decimal number. अब चौथा वाला तुम खुद करना, twenty seven upon, twenty three upon seven. बस मैं तुम्हें एक बढ़िया सी ट्रिक बता दे रहा हूं। अब ट्रिक देखो कैसे पता करते हैं, ट्रिक देखो, बढ़िया सी ट्रिक बता रहा हूं तुम्हें, सुनते जाना। किसी भी फ्रैक्शन को देखा तुमने ट्वेंटी थ्री अपॉन सेवन या रैशनल नंबर को, उसका डिनोमिनेटर देखा करो, हमें न्यूमरेटर से कोई मतलब ही नहीं है, हमें सिर्फ डिनोमिनेटर से मतलब है। अगर डिनोमिनेटर में, अगर डिनोमिनेटर में गौर से सुनना, सिर्फ टू हो, सिर्फ टू यानी two into two into two है ना, या फिर उसमें फाइव हो, सिर्फ फाइव, तो भी टर्मिनेटिंग होगा, टू एंड फाइव दोनों हो तो भी टर्मिनेटिंग होगा, इनके अलावा अगर कोई आ गया तो टर्मिनेटिंग नहीं होगा। जैसे देखो गौर से सुनो, थ्री अपॉन फाइव इसके डिनोमिनेटर में फाइव था सर, तो ये टर्मिनेटिंग है। सर इसके डिनोमिनेटर में थर्टीन है, टू और फाइव अलाउड है। अगर टू है और फाइव है, या तो सिर्फ टू हो, सिर्फ फाइव हो, या टू एंड फाइव हो, इसके अलावा कोई नंबर अगर आ जाता है तो वो नॉन टर्मिनेटिंग होगा, समझ रहे हो ना। इसके अलावा कोई नंबर आ जाता है, जैसे टू एंड फाइव के अलावा सेवन आ गया, तो ये नॉन टर्मिनेटिंग होगा। ये भी, ये क्या है, ये three into three into three है, ट्वेंटी सेवन एक्चुअली थ्री की पावर थ्री है, तो थ्री आ गया सर यहां, तो थ्री अलाउड नहीं है, टू एंड फाइव अलाउड है बस। बात समझ में आ गई टर्मिनेटिंग की, है ना। टर्मिनेटिंग कैसे पता करते हैं सर? डिनोमिनेटर का आपको प्राइम फैक्टराइजेशन ले लेना है और चेक कर लेना है कि क्या वो टू है, क्या वो फाइव है, या फिर टू और फाइव की पावर में है, बस इनके अलावा कुछ नहीं आना चाहिए। ठीक है, आगे चलते हैं sir, moving on to next. इसको इरेज कर दूं मैं। Question five, how many rational numbers can be found between two distinct rational numbers. वो ये कह रहे हैं कि आपके पास दो रैशनल नंबर्स हैं, डिस्टिंक्ट मतलब अलग अलग, आपके पास दो रैशनल नंबर्स हैं, मान के चलो मेरे पास है एक टू और एक है मेरे पास मान के चलो फाइव, फॉर एग्जाम्पल दोनों रैशनल है, ठीक है सर। अब वो कह रहा है टू और फाइव के बीच में how many rational numbers are there. तो भैया याद रखना, दो रैशनल्स हों या दो इरेशनल्स हों, दोनों के बीच में बहुत सारे इरेशनल्स भी होते हैं और रैशनल्स भी होते हैं। मैंने कहा मेरे पास दो रैशनल नंबर्स हैं, इन दोनों रैशनल नंबर्स के बीच में कितने रैशनल आएंगे, तुम्हारा आंसर होगा इनफाइनाइट। मैंने कहा इन दोनों रैशनल के बीच में कितने इरेशनल्स आएंगे, तुम्हारा आंसर है इनफाइनाइट। अब मैंने कहा मेरे पास दो इरेशनल्स हैं, इनके बीच में कितने रैशनल आएंगे, इनफाइनाइट। इन दोनों के बीच में कितने इरेशनल आएंगे, इनफाइनाइट। याद रखना, तो आंसर क्या होगा, infinitely, infinitely many rational numbers, many rational numbers exist between, exist between two rational numbers. ये दोनों रैशनल है, ठीक है, टू रैशनल नंबर्स, क्योंकि इन्होंने रैशनल लेने को ही बोला था।
Done sir, erase करता हूं, आपको आंसर मिल गया होगा। Question number five is done. Moving on to question number six now. ठीक है, चलो आगे चलते हैं क्वेश्चन सिक्स पे। Is zero a rational number? क्या जीरो एक रैशनल नंबर है? देखो रैशनल नंबर की डेफिनेशन सुनो। रैशनल नंबर वो सारे रैशनल नंबर होते हैं बेटा, ध्यान रखिएगा, वो हर एक नंबर रैशनल नंबर होगा। कौन? हर एक नंबर रैशनल कहलाएगा अगर वो कुछ कंडीशंस फॉलो करे। क्या जैसे सर कंडीशन नंबर वन है वो p upon q के फॉर्म में लिखा जा सके, can be written as p upon q। और p and q जो दोनों हैं, जो दोनों है ना p and q, p and q जो दोनों नंबर्स हैं ये इंटीजर्स होने चाहिए, आर इंटीजर्स। इंटीजर्स जानते हो, प्लस माइनस जीरो ये सब इंटीजर्स होते हैं। और q जो है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, q is not equal to zero. तो सर इन्होंने कहा क्या जीरो एक रैशनल है, तो जीरो को हम ऐसे लिख सकते हैं जीरो अपॉन वन। हम किसी भी नंबर के नीचे यानी अपॉन में वन लिख सकते हैं, we can put denominator upon one. ठीक है, ओके सर ये क्या हुआ, जरा मैच करो सर, ये पी हुआ, सर ये क्या हुआ, ये क्यू हुआ, जरा मैच करो ये conditions. P and Q are integer, sir P zero है इंटीजर है, Q one है इंटीजर है। पहली वाली कंडीशन इसने फॉलो कर दी। Q is not equal to zero, Q zero नहीं होना चाहिए, हाँ यार नहीं है, इसका मतलब zero is a rational number, zero follow कर रहा है सारी condition, zero is a rational number. ठीक है, जीरो एक रैशनल नंबर है because ये सारी फॉर्मेलिटीज पूरी कर रहा है रैशनल नंबर होने वाली। Done, question number six completed. ध्यान दीजिएगा question number seven, simplify root two plus root five का होल स्क्वायर। सर गौर से देखना, root five plus root two का होल स्क्वायर, ये है क्वेश्चन। तो सर आपको इसके लिए क्लास एट्थ से, देखो नाइन्थ में तो अभी आप पढ़ रहे हो, क्लास एट से आपको एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज पढ़ाई गई हैं, आपने पढ़ी होंगी, मुझे पूरी उम्मीद है। x plus Y का होल स्क्वायर क्या होता है बेटा, x square plus two x y plus y square, ये होता है सर। ठीक है, उसके बाद x माइनस वाई का होल स्क्वायर क्या होता है सर? सर ये होता है x square minus two x y plus y square. फिर इसी के बाद बेटा x plus y into x minus y, ये क्या होता है सर? ये होता है x square minus y square. ये तीन आइडेंटिटीज आपने क्लास एट्थ में पढ़ रखी हैं तो आपको पता होनी चाहिए। अब ये फर्स्ट वाले से मैच कर रहा है, देखो ये हो गया बेटा x, ये x की जगह पर बैठा हुआ है, प्लस है बीच में, और ये y की जगह पर बैठा हुआ है, और दोनों के ऊपर होल स्क्वायर लगा। तो सर सबसे पहले वो आइडेंटिटी लिख देते हैं। आइडेंटिटी है x square plus two into x into y plus y square. Done, ठीक है सर। तो एक्स स्क्वायर क्या है, एक्स है बेटा root two, sorry root five, तो इसके नीचे रूट फाइव और उसका स्क्वायर, रूट फाइव का स्क्वायर प्लस टू इंटू एक्स है root five into root y, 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 y है root two, y sir root two है, प्लस वाई स्क्वायर मतलब रूट टू का स्क्वायर सर। डन, बिल्कुल डन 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 सर। तो ये आया रूट फाइव का स्क्वायर, आप जानते हो ना root five into root five five, तो हमने लिख दिया five, root two into root two plus में टू, हमने लिख दिया two plus two into root two into root five. Root five और रूट टू का बेटा मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि दोनों ही इरेशनल्स हैं, दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा। रूट के अंदर फाइव इंटू टू यानी रूट टेन हो जाएँगे, टू रूट टेन, टू बाहर रहेगा इंटू रूट टेन, फाइव और टू सेवन, आंसर आया sir seven plus two root ten, ये अपना आंसर हो गया। This is our answer. इसके आगे आप सॉल्व नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जल्दी से देख लो, ये तो आइडेंटिटीज याद होनी ही चाहिए। इसके अलावा जो एक्स्ट्रा आइडेंटिटीज है वो चैप्टर टू में आपने पढ़ी है, ठीक है। मूविंग ऑन, आगे चलते हैं, ठीक है सर। चलो क्वेश्चन नंबर एट क्या है भाई? Question number eight, let us move on. Find the value of root three की पावर माइनस टू। गौर से सुनना, बहुत गौर से सुनना, इंपॉर्टेंट है बेटा, बहुत गौर से सुनना। देखो रूट थ्री की पावर माइनस टू, अब ये पावर कहां है? देखो दो तरह से हो सकता है क्वेश्चन, या तो अपना ये हो माइनस टू, या फिर ये क्वेश्चन ऐसा हो सकता है, कंफ्यूजन है ना, तो या तो ये क्वेश्चन ऐसा हो सकता है रूट थ्री की पावर माइनस टू, है ना, या तो माइनस टू पूरे में दोनों सॉल्व कर लेते हैं अपन। चलो भाई दोनों सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। गौर से सुनना, क्या मैं इसको अपॉन वन कर सकता हूं? बिल्कुल कर सकते हो सर। अब मुझे रूट थ्री की पावर माइनस टू से प्लस टू बनानी है, रीजन, अरे माइनस टू अच्छा नहीं लगता यार, तो एक काम करते हैं, इस पूरे को अपन नीचे ले आते हैं, रेसिप्रोकल कर लेते हैं और वन को ऊपर ले जाते हैं। देखो वन को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वन को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जब वन ऊपर चला जाएगा और रूट थ्री की पावर माइनस टू नीचे आ जाएगा तो सर रूट थ्री की power minus two plus two बन जाएगी, पावर का नेचर चेंज हो जाता है। सर आंसर क्या आया? One upon root three into root three is three, this is our answer.
क्लियर? लेकिन अगर क्वेश्चन ऐसा हुआ, consider the question like this, ऐसे कंसीडर कर लो, तब क्या करेंगे? तब आपको रूट के अंदर ही इनका अपॉन में वन लगाना पड़ेगा, थ्री की पावर माइनस टू, ठीक है। और अपन ने क्या करा, गौर से सुनिएगा, अपन ने यहां पर अपॉन वन अंदर ही लगा दिया। अब अंदर ही अंदर ये यहां जाएंगे और ये ऊपर वन आ जाएंगे, तो क्या हो जाएगा sir, under root one upon three की पावर टू will become three की पावर माइनस टू will become ये, है ना, यस सर। अब अंडर रूट गौर से सुनिएगा, वन को we can write one into one और रूट और थ्री का square we can write three into three. Sir one into one, one बाहर, थ्री इंटू थ्री, थ्री बाहर, वन अपॉन थ्री इसका भी आंसर है। तो क्वेश्चन जो भी हो आपके आंसर सेम आएंगे। तो this question can depict this also, और ये क्वेश्चन ऐसा भी डेपिक्शन दे सकता है। Both of them are correct. ठीक है, समझ में आ रही है बात, यस और नो? डन। ठीक है सर, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। ये रहा क्वेश्चन नंबर नाइन, आइडेंटिफाई। हमको आइडेंटिफाई करना है कि भाई इसमें कौन कौन से नंबर्स रैशनल हैं। ठीक है, चलो भाई आइडेंटिफाई कर लेते हैं। आइडेंटिफाई अ रैशनल नंबर। देखो इन्होंने पहले ही तुम्हें हिंट दे दी, अ रैशनल नंबर मतलब इनमें से कोई एक रैशनल है। तो चलो भैया टू प्लस रूट टू, दूसरा नंबर है two root two, third number है जीरो और फोर्थ नंबर है पाई। देखो भैया बात ऐसी है कि हमको पता है रूट टू एक इरेशनल है, लेकिन रूट टू के अलावा ये जो टू है ये रैशनल है। गौर से सुनना बेटा, गौर से सुनना। क्या सर? कि अगर एक रैशनल और इरेशनल कैसे भी मिल जाए, कैसे भी मिल जाए, कैसे भी मिल जाए मतलब जीरो के अलावा, बस रैशनल जीरो नहीं होना चाहिए। एक रैशनल नंबर है, एक इरेशनल है, सर कैसे भी करके मिल जाए, मतलब प्लस हो जाए, माइनस हो जाए, मल्टीप्लाई हो जाए, डिवाइड हो जाए, सर जो रिजल्ट आएगा ना ये पूरा, ये इरेशनल होगा। ठीक है, तो दिस विल बी इरेशनल, ये इरेशनल ही होगा। ठीक है, टू रूट टू, अब वही बात फिर से आ गई, देखो वही बात फिर से आ गई भाई। देखो टू क्या है, ये टू रैशनल, रूट टू क्या है, इरेशनल। तो रैशनल और इरेशनल का मल्टीप्लाई आपको क्या देगा? मैंने कहा ना रैशनल और इरेशनल बस साथ आ जाए कैसे भी करके, पूरा कॉम्बिनेशन इरेशनल बन जाएगा। तो ये भी इरेशनल है, हमें रैशनल ढूंढना है। सर ये अपना जीरो जो है ना, ये अपना रैशनल है। क्यों रैशनल है? अभी अपन ने प्रूफ किया था, पीछे प्रूफ किया है ना, zero is a rational number, ये रैशनल हो गया। क्यों? क्योंकि जीरो को हम जीरो अपॉन वन करके लिख सकते हैं। ये पी है, ये क्यू है, दोनों इंटीजर्स हैं, zero and one, P and Q दोनों इंटीजर्स हैं, और नीचे क्यू की जगह जीरो भी नहीं आया है। अच्छा पाई याद रखना, जब भी पाई लिख के आएगा बेटा ये इरेशनल ही होगा। Please remember pi is an irrational, ठीक है, पाई इज इरेशनल। लेकिन अगर 22/7 लिखकर आया तो आप इसको रैशनल बोलोगे। 22/7 एक रैशनल नंबर को डेपिक्ट करता है।
ठीक है, तो ये हो गया अपना question number 9 complete. Moving on to the last question of this, uh, part 1, most important question की पार्ट 1 की लास्ट पार्ट। ये रहा लास्ट पार्ट बेटा, let us recall this. Under root 45, under root 45 minus 3 root 20 plus 4 root 5, ये क्वेश्चन है। सर रूट के अंदर हम प्राइम फैक्टराइजेशन यूज कर सकते हैं। प्राइम फैक्टराइजेशन क्या सर? प्राइम फैक्टराइजेशन मतलब रूट के अंदर जो नंबर्स बैठे हुए हैं ना, हम उनको उनके प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट में लिख सकते हैं। जैसे 45 को देखो भाई, अपन क्या लिख सकते हैं? 45 को हम लिख सकते हैं अंडर रूट 3 इंटू 3 इंटू 5, ऐसे लिखा जा सकता है। ठीक है, माइनस थ्री रूट ट्वेंटी को हम क्या लिख सकते हैं? 20 को हम लिख सकते हैं 2 इंटू 2 इंटू 5, और 4 रूट फाइव, रूट फाइव तो बेचारा खुद ही प्राइम नंबर है, 5 को क्या ही लिखोगे। अब सर हमें पता है कि स्क्वायर रूट में ये जो दो दो बारी मल्टीप्लाई होके आ जाते हैं ना, ये बाहर निकल आएगा, तो बाहर निकल गया और रूट फाइव बेचारा 5 रूट में रह गया। Sir same goes with this, ये भी बाहर आ जाएगा, है ना, 2 इंटू टू, जैसे ही 2 बाहर आएगा 3 के पास मल्टीप्लाई हो जाएगा 3 और टू जा six minus six root five plus four root five. अब देखो बेटा ये सारे एक ही फैमिली के मेंबर हो गए। कौन सी फैमिली? इरेशनल फैमिली, यानी रूट फाइव की फैमिली, रूट फाइव की फैमिली, रूट फाइव की फैमिली। इनका कैलकुलेशन इजीली हो जाएगा। देखो भाई थ्री रूट फाइव और फोर रूट फाइव ऐड हो गए तो सेवन रूट फाइव बनाया, माइनस सिक्स रूट फाइव, तो सर सेवन रूट फाइव में से सिक्स रूट फाइव गए, वन रूट फाइव बचा, and your answer is root five. ये हो गया भाई खत्म। ठीक है, तो चलो भाई ये पार्ट तो अपन ने खत्म कर लिया and this is over. I hope आपने बढ़िया तरीके से सारे क्वेश्चंस मेरे साथ ढंग से तमीज से समझे होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर आपको नोट्स की आवश्यकता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नोट्स के लिए, ई बुक्स और ई नोट्स के लिए लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करके आप डाउनलोडिंग पेज पर जाकर अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार डाउनलोड कर सकते हैं नोट्स। हम Magnet Brains हैं भाई, डील करते हैं के ट्वेल्व दैट इज किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट्स के पूरे पूरे सिलेबस के वीडियोस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराते हैं। और तो और हम वो सारे बोर्ड्स पे डील करते हैं बेटा, चाहे यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो या फिर अपना CBSE बोर्ड हो। जल्दी मिलेंगे next video, till then happy learning, take care, bye.